गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि एंजॉय कर रहे होंगे अपने एजुकेशन को, अपने पढ़ाई को। और सबसे पहले आप सभी आगामी भावी शिक्षक बनने के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उनको AMU CLASSES की तरफ से और मेरे तरफ से टीचर डे की ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएँ। और इन्हीं हार्दिक शुभकामनाओं के साथ आज हम अपने मैराथन की शुरुआत करने जा रहे हैं, जो कि डेली रात आठ बजे आपके अपने चैनल AMU CLASSES पे चलती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि पाँच सितंबर के दिन ही हम आज लाइव क्लास फेसबुक पे नौ बजे शुरू करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को नोटिस कई बार दिया जा चुका है कि आज ही फेसबुक पे हमारा लाइव क्लास होगा पहला टेस्ट का नौ बजे, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा। इस वीडियो को देख लीजिएगा पूरा, क्योंकि बहुत अच्छे प्रश्न इसमें भी जो है सजोए गए हैं। यही उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे लगेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर पहली बार हैं तो बेल आइकन के साथ। पहला प्रश्न हमारा कह रहा है, जहांगीर ने बूंदी के किस शासक को चित्रकला प्रेम के कारण सरबुलंदी राय की उपाधि दी थी? जहांगीर का शासनकाल चल रहा था, तो जहांगीर ने बूंदी शैली के किस शासक को, यानी वो शैली कौन सी थी, बूंदी शैली थी, जिसमें एक शासक थे, उनको चित्रकला प्रेम के कारण सरबुलंद की उपाधि से नवाजा था बादशाह जहांगीर ने मुगल काल के। क्या वो उमेश सिंह थे, रतन सिंह थे, सुरजन सिंह हाड़ा या राव छत्रसाल? तो शुरू कर दीजिए आज के कमेंट्स और अपने टेस्ट का, महामैराथन का, रात के आठ बजे का आज का ये वीडियो। टीचर डे के दिन लाइव क्लास भी हम लोग चलाएंगे, यही सबसे अच्छी बात हमारे यादगार पल की है। और पहला प्रश्न जो हमारा पूछ रहा है इसका सही जवाब होगा रतन सिंह। बूंदी शैली के रतन सिंह जो शासक थे, उनकी चित्रकला प्रेम के कारण जहांगीर ने उन्हें सरबुलंद राय की उपाधि दी, क्योंकि जहांगीर खुद ही चित्रकला के काफ़ी पारखी प्रेमी थे। ठीक है, रुख करते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है और कह रहा है, महाभारत के फारसी अनुवाद रज्मनामा के चित्र किस शैली में बने? महाभारत का फारसी अनुवाद है रज्मनामा, ये तो आप सभी लोग पढ़े ही हैं, और इसका जो चित्र बना है वो किस शैली में बने हैं? किशनगढ़ शैली में, मेवाड़ शैली में, अलवर शैली में या आमेर शैली में? यानी रज्मनामा महाभारत का फारसी अनुवाद है, और इसको, इस चित्र को किस शैली में बने हैं इसके चित्र, ये हमारा प्रश्न पूछ रहा है आज के इस महामैराथन के वीडियो का, जिसका आगाज हो चुका है। डेली रात आठ बजे जैसा कि आप जानते हैं चलता है। नए लोगों के लिए चीज़ें जानकारी दी जाती हैं जो जुड़ते हैं शुरू शुरू में, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आमेर शैली में। अगला प्रश्न देखिए हमारा कह रहा है, किस शैली में कागजी चित्र अधिक होने के कारण कागजी शैली कहलाती है? कागजी चित्र अधिक होने के कारण कागजी शैली नाम दे दिया गया किस शैली को, मतलब उस शैली में कागज पर जो है चित्रकारी ज़्यादा की जाती थी, कागजी चित्र अधिक की गई है उस शैली में, इसलिए उसे कागजी चित्र शैली भी कहा गया। क्या वो किशनगढ़ शैली था जिसे कहा गया, अलवर शैली था, बीकानेर शैली था या कोटा शैली था? तो ये है आपका प्रश्न। लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा और बाकी लोगों को भी इन्फॉर्म कर दीजिएगा कि आपका फेसबुक लाइव क्लास आज रात नौ बजे चलेगा। तो तीसरे प्रश्न का यानी इस प्रश्न का सही जवाब है किशनगढ़ शैली, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, मारवाड़ स्कूल चित्रकला शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? इसमें से मारवाड़ स्कूल चित्रकला शैली का जो प्रमुख चित्र है, क्या वो कालिका सूत्र है, सुपासना चरित्रम है, उत्तराध्ययन सूत्र है, उत्तराध्ययन सूत्र या उपर्युक्त सभी? तो चलिए मित्रों, ड्रॉप करते रहिए अपने प्रश्नों के कमेंट्स को आंसर के रूप में, और आज की टेस्ट भी साबित करिए कल की तरह कि कैसी लगी और कितना आपने अपने परफॉर्मेंस को सही किया इस टीचर डे के दिन। और हमारा ये प्रश्न जो कह रहा है इसका सही जवाब है उत्तराध्ययन सूत्र। मारवाड़ स्कूल चित्रकला शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? उत्तराध्ययन सूत्र। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, दरबारी दृश्य, जुलूस के दृश्य आदि किस चित्र शैली में दिखाए गए हैं? यानी दरबार संबंधित दृश्य और जुलूस संबंधित दृश्य जो है किस शैली में दिखाए गए हैं? बूंदी शैली में, कोटा शैली में, बीकानेर शैली में या उनियार शैली में? तो कई लोगों ने कल बात यूट्यूब पे कमेंट भी किया है। और आज हमारे व्हाट्सएप पे जो हमारा व्हाट्सएप है चैनल का, जिस पे आप लोग मैसेज वगैरह करते रहते हैं, वहाँ पे टीचर डे की बहुत सारी शुभकामनाएँ हमारे लिए आई हैं। और इसके लिए आप सभी का ऑल सब्सक्राइबर जो हमारे हैं, उन सब्सक्राइबों का हम थैंक्स करते हैं, धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें सुबह सुबह का जो हमने आज जब भी खोला अपना फेसबुक खोला, जब हमने अपना व्हाट्सअप, तो ढेर सारी शुभकामनाएं टीचर डे की आई। इसके लिए हमारे सभी सब्सक्राइबर का धन्यवाद है हमारे तरफ से कि आप हमें इतने प्यार देते हैं। यही प्यार, यही मोहब्बत ज़िंदगी में रहनी चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी कुछ पलों की है मित्रों, और उसमें एंजॉय करके ही रहना सबसे अच्छी बात होती है। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है कोटा शैली। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, अलवर के किस चित्रकार को master of nature and living objects कहा जाता है? Master of nature and living object, इतना नाम अलवर के एक चित्रकार को दिया गया कि master of nature and living object क्या देवकी नंदन शर्मा को कहा जाता है, किरण सोनी गुप्ता, कुंदन लाल मिस्त्री या सुरजीत कौर चोयल? तो कल एक कमेंट्स भी था कि सर एग्ज़ाम कब होगा, तो देखिए टीजीटी का जो एग्ज़ाम होने वाला है और पीजीटी का, तो वो तो इस महीने के आखिरी तक या इसके बाद जो अक्टूबर चढ़ेगा उसके पहले हफ्ते तक में भी आयोग के हिसाब से अनाउंस हो जाना चाहिए, ठीक है। और अचानक से भी होगा, मुझे लगता है हो भी जाएगा, तो इसलिए आप एकदम तैयार रहिएगा क्योंकि बहुत जल्द ये होने वाला है, मैं जहाँ तक जानता हूँ। और इस प्रश्न का सही जवाब है आपका देवकी नंदन शर्मा को master of nature and living object कहा जाता है। और कहाँ के चित्रकार हैं? अलवर के, ये भी याद रखिएगा, अलवर शैली के चित्रकार हैं। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, जर्मनी के चित्रकार ए एच मूलर ने जिसका चित्र बनाया वह है। ए एच मूलर जर्मनी के चित्रकार थे और उन्होंने एक चित्र बनाया था इसमें से किसी एक का। क्या वो पृथ्वीराज चौहान थे जिनका चित्र उन्होंने बनाया था?
पृथ्वीराज राठौड़ थे जिनका चित्र उन्होंने बनाया था मुलर साहब ने, महाराणा प्रताप का बनाया था या बादशाह अकबर का बनाया था, ठीक है। इनमें से किसका जो है बनाया था। और कई लोगों ने कमेंट्स किया था कल सर कि मैं फेसबुक नहीं चलाती हूँ। एक शबनम खान हैं, उन्होंने कहा था सर मैं फेसबुक नहीं चलाती हूँ। एक और फीमेल है, वो भी कहती हैं कि सर मैं फेसबुक नहीं चलाती हूँ और टेलीग्राम पे ये हो जाए तो फेसबुक सही रहेगा। फेसबुक हर आदमी आजकल तो छोटा बच्चा भी दस साल का बारह साल का आजकल फेसबुक चला रहे हैं, तो फेसबुक कोई बड़ी बात नहीं है। और मैं चाहूँगा कि उस उस तरह के प्लेटफॉर्म से आप जुड़ें, उसमें बहुत सारी अच्छी जानकारियाँ भी देखने को मिलती हैं। अगर उसका सही इस्तेमाल लोग करते हैं तो अच्छी जानकारियाँ भी मिलती हैं, ठीक है। तो मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि आप लोग उससे जुड़ें, उम्मीद कर रहा हूँ, ताकि उस पर आपको बेनिफिट अच्छा मिल सके। और वो हमेशा वीडियो वहाँ पड़ा रहेगा, आप जब जुड़ेंगे आपको मिल जाएगा मेरे पेज से AMU CLASSES ART के। और इसका सही जवाब है मुलर ने महाराणा प्रताप का चित्र बनाया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न का कहना है चित्रकला संस्थान टखमर 28, तुलिका कला परिषद और सरस्वती भंडार ये सभी कहाँ स्थित हैं? चित्रकला संस्थान टखमल 28, तुलिका कला परिषद और सरस्वती भंडार ये तीनों स्थित हैं कहाँ? जोधपुर में, जैसलमेर में, उदयपुर में या सीकर में? एक कमेंट्स और था हमारे एक मित्र का कि सर क्या टीजीटी, या उन्होंने व्हाट्सएप पे भी कमेंट्स किया था और यूट्यूब पे भी, कि सर क्या टीजीटी के प्राविधिक कला को निरस्त कर दिया जाएगा? निरस्त नहीं किया जाएगा मित्र, आपने हमारी बात समझी नहीं। मैं ये कहा, मैंने कल ये कहा था कि जो हमारी नई शिक्षा नीति बन रही है, चाहे जो हमारी नई शिक्षा नीति है, उसमें हो सकता है बारहवीं जो प्राविधिक कला हम लोग करते हैं उसके साथ जो बीए या बीएससी या बीकॉम जो ग्रेजुएशन माँगता है, हो सकता है या तो ग्रेजुएशन को ही कला से बारहवीं के साथ मांगने लगे नई शिक्षा नीति में, या ऐसा भी हो सकता है कि बारहवीं अगर प्राविधिक कला है और ग्रेजुएशन किसी भी विषय से है तो बीएड मांगने लगे, मतलब ट्रेंड, ट्रेंड ही डायरेक्ट मांगने लगे इसका भी। ऐसा हो सकता है नई शिक्षा नीति में, ये संभावनाएँ व्यक्त की जा रही हैं। बारह के प्राविधिक कला को निरस्त नहीं करेगा, उसमें ये कह सकता है कि बारहवीं अगर प्राविधिक कला है और ग्रेजुएशन किसी विषय से है तो बीएड होना चाहिए, या फिर ऐसा भी कह सकता है कि बारहवीं प्राविधिक कला ग्रेजुएशन भी कला और बीएड होना चाहिए। तो अगर इस तरह के मसले आ जाएँगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी हम लोगों के लिए, ठीक है। तो इसका सही जवाब है आपका उदयपुर। उदयपुर, ये सभी संस्थाएँ वहीं पे हैं।
अगला प्रश्न हमारा देखिए क्या कह रहा है। चित्रकला संस्थान धोरा चितेरा पुस्तक प्रकाशन स्थित है। धोरा और चितेरा पुस्तक प्रकाशन चित्रकला संस्थान कहाँ स्थित है? जोधपुर में, बीकानेर में, अजमेर में या जयपुर में? तो चल रहा है आपका सुपर मैराथन श्रृंखला। कल संडे में भी बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला गई थी और आपने बेहतरीन परफॉर्मेंस भी उसका दिया। उसी तरह से आज भी इसका परफॉर्मेंस मैं चाहूँगा और उसी तरह से रात नौ बजे लाइव क्लास में भी मैं आपका परफॉर्मेंस चाहूँगा कि अच्छा रहे। तो ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए और जुड़िए, शेयर करिएगा। जब लाइव होइएगा तो मेरे लिंक को शेयर करते जाइएगा लाइव में, ठीक है। तो इसका सही जवाब है आपका जोधपुर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, राजस्थान में आधुनिक चित्रकला के जनक माने जाते हैं। आधुनिक चित्रकला के जनक राजस्थान में माने जाते हैं राजा रवि वर्मा, देवकी नंदन शर्मा, किरण सोनी, मास्टर कुंदन लाल मिस्त्री। तो लाइक करना मत भूलिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा यूट्यूब के AMU CLASSES को भी और फेसबुक पेज को भी। हर एक दूसरे को अपनी जानकारियाँ बांट दीजिए। जो भी फेसबुक चलाता है सबको शिक्षा मिलनी चाहिए और सबको ज्ञान मिलना चाहिए। इस तरह के विचार अपने पास रखिएगा। तो राजस्थान में आधुनिक चित्रकला के जो जनक माने जाते हैं वो माने जाते हैं आपके मास्टर कुंदन लाल मिस्त्री साहब। अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है। अगले प्रश्न का कहना है कि जयपुर के किस चित्रकार के चित्र जापान के फुकुओका म्यूजियम में रखे हुए हैं। जापान का फुकुओका म्यूजियम है, उसमें जयपुर के एक चित्रकार ने जो चित्र बनाया है वो रखा हुआ है। उनका नाम क्या है? किरण सोनी गुप्ता उनका नाम है, सुजीत कौर उनका नाम है, कुंदन लाल मिस्त्री उनका नाम है या आदित्य शर्मा उनका नाम है। ठीक है, कौन है वो जिनके चित्र को फुकुओका म्यूजियम जापान में रखा गया है? ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे देश के चित्रकारों के जो है चित्र अच्छे अच्छे देशों में जो है सुरक्षित रखे गए हैं। ये भी एक गर्व की बात है और इस तरह के चित्र हमारे पास रहें तो उससे भी अच्छी बात है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हमारा जो होगा वो हो जाएगा आपका सुजीत कौर।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, गांव के चितेरे के रूप में जाने जाते हैं। गांवों के चितेरे के रूप में जाने जाते हैं भूरी सिंह शेखावत, परमानंद चोयल, सालिग राम सोनी या फिर लक्ष्मण दास सोनी। गांवों के चितेरे मतलब गांव के चित्रकार के रूप में। चितेरे मीन्स चित्रकार, मैंने आपको बहुत पहले पढ़ाया भी होगा और आपको ध्यान होगा तो चितेरे का मतलब होता है चित्रकार। तो गांव के चित्रकार के रूप में जो कलाकार जाने जाते हैं वो कौन है? तो वो हैं भूरी सिंह शेखावत साहब। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है, राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभ माना जाता है। राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभ, शुरुआत, ठीक है, माना जाता है मारवाड़ अपभ्रंश से, शेखावटी अपभ्रंश से, शूरसेनी अपभ्रंश से या गुर्जर अपभ्रंश से। तो चलिए कमेंट्स का सिलसिला जारी रखिएगा और आंसर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में उम्मीद करता हूं कि आज आप सही देंगे, इस वीडियो में भी और लाइव क्लास के फेसबुक में भी। तो राजस्थानी चित्रकार का प्रारंभ माना जाता है आपका गुर्जर अपभ्रंश से। आगे देखिए अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। अगले प्रश्न का कहना है कि मेवाड़ शैली में पंचतंत्र का अनुवादित चित्र कालिका दमना, यानी मेवाड़ शैली में, ध्यान से देखिएगा सब प्रश्न के उत्तर यहाँ पे भी है। मेवाड़ शैली में, ठीक है, पंचतंत्र का अनुवादित चित्र, यानी मेवाड़ शैली में जो पंचतंत्र ग्रंथ है उसका अनुवादित चित्र का नाम है कालिका दमना। ठीक है, अब ये पूछ रहा है किस चित्रकार ने इसको बनाया है, साहिबदीन ने, निसारदीन ने, नूरदीन ने या कमलचंद ने। तो इसमें देखिए, इसमें और भी सारे क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, जैसे कि आपके सामने ऊपर है, आपसे पूछ दे कि पंचतंत्र का अनुवादित चित्र कालिका दमना किस शैली का है, तो आपके सामने उसका आंसर पड़ा हुआ है मेवाड़ शैली। या ये पूछ दे कि मेवाड़ शैली में, मेवाड़ शैली के कौन से ग्रंथ का अनुवादित चित्र है कालिका दमना, तो आपके दिमाग में रहना चाहिए पंचतंत्र। और ये पूछ ही दिया कि चित्रकार कौन है। तो इस तरह से प्रश्न बनेंगे, हमें ही बनाना हो तो मैं बना दूंगा इस तरह से प्रश्न। और इसका सही जवाब है नूरदीन ने बनाया है। ठीक है, याद रखिएगा इस प्रश्न को।
अगला प्रश्न देखिए, राजस्थानी विचारधारा की चित्रशैली का प्रारंभिक केंद्र बिंदु था। राजस्थानी विचारधारा की चित्रशैली का आरंभिक केंद्र बिंदु, शुरुआती केंद्र बिंदु उसकी विचारधारा की चित्रशैली का बूंदी शैली था, मेवाड़ शैली था, आमेर शैली था या मारवाड़ शैली था। तो चल रहा है आपका महामैराथन, जिसके स्पेशल श्रृंखलाएं आपको डेली रात आठ बजे दी जाती है और आज से आपका शुभारंभ होगा रात के नौ बजे लाइव क्लास फेसबुक पे, जिसमें आपसे टेस्ट लिया जाएगा और उसका उत्तर भी हम देते चलेंगे, लेकिन थोड़े थोड़े देर बाद देंगे जब आप लोग अपना प्रश्न कुछ लोग दे लेंगे तब कमेंट्स में, ठीक है। मैं कमेंट्स में पढ़ता भी रहूँगा, आप सभी का नाम भी पढ़ूँगा, जिनके नाम से कमेंट्स आएगा, किन्होंने कौन सा सही माना, किन्होंने कौन सही माना, ये भी उसके बाद मैं भी उत्तर देता रहूँगा, ये भी सही रहेगा, यही सही रहेगा आपके हिसाब से। और इसका सही जवाब है बूंदी शैली। अगला प्रश्न है हमारा, किस शैली का विकास मेवाड़ शैली, प्रश्न हमारा कह रहा है किस शैली का विकास मेवाड़ शैली प्लस वज्र शैली के मिश्रण से हुआ है। मतलब दो शैलियां, मेवाड़ और वज्र, दोनों का मिश्रण होने के बाद इसमें से एक शैली का विकास हुआ, वो कौन सी शैली है? उड़ियारा शैली है, नाथद्वार शैली है, आमेर शैली है या हड़तौली शैली है। तो चलिए फटाफट कमेंट्स का सिलसिला, लाइक का सिलसिला, शेयर का सिलसिला। प्यारे दोस्तों, आज इस टीचर डे के दिन मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ दें और ये टीचर आपसे कोई गुरु दक्षिणा नहीं मांगता है, ना ही कभी फेसबुक पे, ना ही कभी यूट्यूब पे कहता है कि ऐसी कोई पेड बैच चल रही है या कुछ नहीं। सब कुछ आपको सिर्फ फ्री देखना है। ये टीचर आपको फ्री देता है और फ्री ही देगा हमेशा, चाहे जो भी आएगा। इसका गुरु दक्षिणा सिर्फ इतना है कि इस चैनल पे प्यार मोहब्बत बनाए रखिएगा एक दूसरे के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को एक आयाम दीजिएगा, यही मेरी गुरु दक्षिणा होगी, इससे ज़्यादा मुझे चाहिए भी नहीं। और इस प्रश्न का सही जवाब है नाथद्वार शैली। अगला प्रश्न हमारा देखिए क्या कह रहा है, राजस्थानी चित्रकला शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। स्वर्णकाल माना जाता है, ध्यान दीजिएगा, कंफर्म नहीं कहा रहा, कहा गया है इस लाइन में, माना जाता है। राजस्थानी चित्रकला शैली का स्वर्णकाल माना जाता है तेरहवीं व चौदहवीं शताब्दी को, चौदहवीं व पंद्रहवीं शताब्दी को, बीसवीं शताब्दी को, सत्रहवीं या अठारहवीं शताब्दी को। मतलब इसमें से कौन सी शताब्दी को राजस्थानी चित्रकला का स्वर्णकाल माना गया है? मतलब कंफर्म नहीं माना गया है। एक तो हो जाता है कंफर्म मान लिया, एक माना जाता है तो उसमें हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा, उसमें नाइन्टी नाइन परसेंट भी आ सकता है, नाइन्टी एट परसेंट भी आ सकता है, नाइन्टी परसेंट भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। ये कहने का मेरा मतलब है। यही प्रश्न हमारा ये कह रहा है और इसका सही जवाब है सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी को। अगला प्रश्न देखिएगा हमारा, पूछ रहा है प्रश्न, राजस्थानी चित्रकला का वर्गीकरण करने वाले आनंद कुमार स्वामी की पुस्तक थी। राजस्थानी चित्रकला का वर्गीकरण किया कला समीक्षक आनंद कुमार स्वामी ने। पूछ रहा है अपनी कौन सी पुस्तक में उन्होंने राजस्थानी चित्रकला के वर्णन का व्याख्या किया है, बताया है, दिखाया है, किस पुस्तक में? पेंटिंग इन पश्चिमी स्टेट में, राजस्थानी चित्र शैलियाँ में, राजपूत पेंटिंग्स में, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो चलिए सुपर मैराथन सुपर सीरीज आज की श्रृंखलाओं में अच्छे खासे प्रश्न पे अभी आप पहुंच चुके हैं। और वर्गीकरण किया डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने अपने जिस पुस्तक में राजस्थानी कला का, चित्रकला का, वो था राजपूत पेंटिंग नामक बुक इनके द्वारा लिखी हुई। अगला प्रश्न देखिए, पूछ रहा है इनमें से गलत वाक्य है, गलत वाक्य आपको इसमें ढूंढना है। पहला कह रहा है पशु पक्षियों व प्रकृति चित्रण के कारण बूंदी शैली को पक्षी शैली भी कहते हैं। मतलब बूंदी शैली को पक्षी शैली कहने का कारण क्या है? पशु पक्षी और प्रकृति दृश्यों का ज़्यादा चित्रण, ये कारण। दूसरा कह रहा है शिकार के दृश्य होने के कारण कोटा शैली को शिकार शैली भी कहते हैं। कोटा शैली को ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अब देखिए ये सब उत्तर भी आपके एक तरह से मिलेंगे इसमें से, अगर कोई वाक्य गलत होगा तो उसको छोड़ के। अगला कह रहा है कि राजस्थानी चित्रकला अजंता चित्रकला शैली का विकसित रूप है, यानी अजंता चित्रकला शैली का विकसित रूप है राजस्थानी चित्रकला। और कह रहा है कि ये सभी सत्य हैं, इसमें से कोई गलत नहीं है। वो पूछ रहा है गलत वाक्य बताइए, तो क्या इसमें कोई गलत भी है या कोई गलत नहीं है, सभी सत्य हैं, ये पूछ रहा है। तो सही जवाब मित्रों यह सभी सत्य हैं, इसमें गलत वाक्य कोई है ही नहीं। क्योंकि अब देखिए अपने दिमाग में अब याद रखिएगा, इसमें प्रश्न आपके इस तरह से बन रहे हैं। बूंदी शैली को पक्षी शैली कहा गया, रीजन पक्षी, पशु पक्षियों और प्रकृति चित्रण बूंदी शैली में ज़्यादा हुए हैं, ये भी आपको याद रहना चाहिए।
कोटा शैली में शिकार दृश्य ज़्यादा हुए इसलिए शिकार शैली कहा गया। और अजंता चित्रकला का विकास रूप राजस्थानी चित्रकला माना जाता है, तो इसलिए सभी राइट आंसर है और बहुत अच्छे प्रश्न हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है इनमें से असंबंधित हैं। असंबंधित मतलब तीन से एक अलग हट के है, वो छांटना है आपको। असंबद्ध सबसे अलग, किशनगढ़ शैली, नाथद्वारा शैली, शाहपुरा शैली या देवगढ़ शैली। तो चलिए, आज की TGT PGT मैराथन आपकी चल रही है और आपको एग्ज़ाम का बहुत जल्द ही अनाउंसमेंट होने की उम्मीद है, इसलिए आप अपने स्पीड को बढ़ा के रखिएगा, लापरवाही मत करिएगा। और इसका सही जवाब है किशनगढ़ शैली। क्यों है असंबंध, कारण बताइएगा आप लोग कमेंट्स में। अगला प्रश्न देखिए, मुगल शैली में चित्रों का अभाव है। चित्रों का अभाव जो है मुगल शैली में, इनमें से कौन से छोटे आकार के चित्रों का अभाव था मुगल शैली में, बड़े आकार के चित्रों का अभाव था, दोनों ही तरह के चित्रों का अभाव था, या इनमें से कोई नहीं। बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है अपने आप में ये, और बहुत ही छोटे लाइन से इन सब प्रश्नों को उठाया गया है। और आपके दिमाग एकदम कांस्टेंट रखिएगा अपने मैराथन में भी आंसर देने के लिए और अपने लाइव क्लास में भी रिवीजन प्रश्नों को हड़बड़ाहट में नहीं, आसान प्रश्न भी उसमें मिलेंगे रिवीजन में और थोड़े हट के भी मिलेंगे, तो मैं चाहता हूं कि वहाँ भी अच्छे से रिलैक्स होकर दीजिएगा। तो मुगल शैली में चित्रों का जो अभाव रहा, आपको एक पता होगा कि नारी चित्रण का भी उसमें अभाव रहा। हमने आपको कल पढ़ाया होगा कि वहाँ पे दीवार पे चित्रकारी नहीं की रखी जाती थी। और एक अगला जो इसमें है वो है आपका बड़े आकार के चित्रों का अभाव था, यानी बड़े आकार के चित्र मुगल शैली में कभी नहीं बने, जैसे बड़ा बड़ा कैनवास की तरह, ठीक है, सभी छोटे ही आकार के रहे होंगे वहाँ पे। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, राजपूत शैली के कलाकारों के नाम चित्रों में अंकित मिलते हैं। राजपूत शैली के कलाकारों के जो नाम हैं वो चित्रों में अंकित मिलते हैं, मतलब कौन सी भाषा में अंकित मिलते हैं उनके नाम, यानी उनके नाम तो लिखे हैं, तो होता है ना कभी मान लीजिए हम लोग हिंदी पढ़ रहे हैं, कोई उर्दू में लिखता है, कोई बंगाली में लिखता है, तो उसी तरह से यहाँ पूछा जा रहा है कि राजपूत शैली के जो कलाकारों के नाम थे चित्रों में वो किस भाषा में मिलते हैं, ब्राह्मी लिपि में, फारसी भाषा में, पाली भाषा में या देवनागरी भाषा में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला है ये और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। मैं चाहूँगा कि इस प्रश्नों के लाइक शेयर भी बनते हैं, करते रहिएगा और इसको ध्यान से रखिएगा अपने दिमाग में।
सही जवाब है इसका देवनागरी लिपि में। राजपूत शैली के कलाकार अपने नाम चित्रों में देवनागरी लिपि में अंकित करते थे, ठीक है। अगला प्रश्न, सघन वन में खड़ी स्त्री, सघन वन में खड़ी स्त्री, ये जो चित्र है किस काल में बना है ये चित्र? शाहजहां के काल में, अकबर के काल का, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय के काल का या इब्राहिम आदिल शाह प्रथम के काल का? सघन वन में खड़ी स्त्री किस काल के बने चित्र हैं ये? ठीक है, तो चलिए Tgtpgtमहामैराथनस्पेशल श्रृंखला डेली रात आठ बजे जो आपकी चलती है वो हमेशा चलती रहेगी। किसी भी राज्य, किसी भी प्रांत से अगर आप हैं और कला के क्षेत्र में तैयारी करते हैं तो मैं आपसे चाहूँगा कि कंपटीशन चाहे कहीं का भी राज्य का हो, कला में कूदिएगा और अपनी काबिलियत साबित करिएगा, तभी आपको लगेगा कि आप अपने विषय की पढ़ाई में महारत हासिल रखते हैं। ये करना चाहिए, सिर्फ एक जगह डिपेंड नहीं रहना चाहिए। और इसका सही जवाब है आपका इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय के समय का ये चित्र है। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, आदिल शाह के राज्यकाल में निर्मित अनेक चित्र किस संग्रहालय से प्राप्त हैं? आदिल शाह के राज्यकाल में निर्मित अनेक चित्र इस समय कौन से संग्रहालय से हमें प्राप्त हैं या मिलते हैं या रखे हुए हैं? Prince of Wales museum Mumbai से, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली से, आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली से, ब्रिटिश म्यूजियम लंदन से। इसमें से वो कौन सा संग्रहालय है जहां हमें अनेकों चित्र प्राप्त होते हैं आदिल शाह के राज्यकाल में निर्मित जो किए गए, जो बनाए गए? ठीक है, तो वो हमें मिलते हैं Prince of Wales museum Mumbai से। अगला प्रश्न देखिए, बसंत राग निम्न में से किस शैली का चित्र है? बसंत राग चित्र है कौन से शैली का? गोलकुंडा शैली का, अहमदनगर शैली का, बीजापुर शैली का या इनमें से कोई नहीं? तो कमेंट्स का सिलसिला जारी रखिए, क्योंकि कुछ देर के बाद आपका फाइनल सबमिट हो जाएगा ये प्रश्न, और उस फाइनल सबमिट तक मैं चाहता हूँ कि आपके बेस्ट रहे आज के ये टेस्ट सीरीज। तो बसंत राग जो चित्र है वो जिस शैली का चित्र है वो है अहमदनगर शैली। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है, अहमदनगर की कला शैली ने किस शैली के चित्रों को विशेष रूप से प्रभावित किया? मतलब अहमदनगर की जो कला शैली थी, यानी उस समय के दौर का जो कला की शैली थी, स्टाइल था, वो इनमें से किस शैली के चित्रों को विशेष रूप से प्रभावित किया? मतलब कहने का इस प्रश्न का अर्थ यह है, जैसे मान लीजिए आप सभी लोग सब्सक्राइबर हैं और आप बहुत सारे सब्सक्राइबर, जो भी हमारे सब्सक्राइबर साथी हैं, मान लीजिए आप सभी लोग कहीं ना कहीं हमारे चैनल के अलावा और भी लोग प्रश्नों को कहीं ना कहीं देखते हैं, ठीक है, और उसमें कोई बुराई नहीं है। ज्ञान चाहे जहाँ से भी लीजिए, मेरे चैनल से लीजिए, किसी और चैनल से लीजिए, किताबों से लीजिए, ज्ञान लेना बुरी बात नहीं है। और मैं समझाना ये चाहता हूँ कि जब दो तीन चैनलों को आप देखते हैं तो उसमें आप कंप्रोमाइज़ करते हैं, तो फिर उसके बाद आप प्रभावित होते हैं कि नहीं ये चीज़ हमारे लिए ठीक था। तो यहाँ भी वही कह रहा है कि अहमदनगर में जब कला शैली जो थी, उस कला शैली को देखकर, उसके चित्रों की विशेषता को देखकर प्रभावित हुआ क्या बीजापुर शैली, गोलकुंडा शैली, दोनों ही प्रभावित हुआ या इनमें से कोई नहीं? तो समझ में आ गया प्रश्न मेरा। तो इसका सही जवाब है दोनों ही। मतलब बीजापुर और गोलकुंडा ये दोनों जो है अहमदनगर की कला शैली से विशेष प्रभावित थे उनके चित्रों से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, गोलकुंडा शैली में बड़ी मात्रा में चित्रित हुए हैं, काफ़ी बड़ी मात्रा में, बड़ी मात्रा में चित्रित हुए हैं, मतलब बड़ी मात्रा मीन्स संख्या से इसका अर्थ है काफ़ी संख्या में, बड़ी संख्या में गोलकुंडा शैली में नृत्यांगनाओं के चित्र चित्रित हुए हैं या पासवानों के चित्र चित्रित हुए हैं, इन दोनों के चित्र चित्रित हुए हैं या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न को ध्यान से देखिए, गोलकुंडा जो शैली है उसमें ज़्यादा संख्या में बड़ी मात्राओं में चित्रित हुए हैं, इनमें से कौन? दोनों में से कोई एक या ये दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब है दोनों ही, नृत्यांगनाओं और पासवानों। इनके जो चित्र है गोलकुंडा शैली में काफी संख्या में बड़ी मात्रा में चित्रित हुए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के आरंभिक काल को, यानी शुरुआती काल को राजस्थानी चित्रकला का स्वर्ण युग माना था किसने?
ध्यान से देखिएगा, सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी का जब शुरुआती, यानी सत्रहवीं का शुरुआती और जब अठारहवीं चढ़ा उसकी शुरुआती जो समय था, उसको राजस्थानी चित्रकला का स्वर्ण युग, स्वर्ण काल, इसमें से किस कला समीक्षक या कला इतिहासकार ने माना? राय कृष्ण दास ने माना, आनंद कुमार स्वामी माना, रवि साखल साखलकार ने माना या फिर कार्ल खंडाला वाला ने माना? किस कला समीक्षक या कला इतिहासकार ने सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभिक काल को राजस्थानी चित्रकला का स्वर्णकाल माना था? बहुत ही सुपर प्रश्न है, बहुत ही सुपर प्रश्नों की सीरीज है और मैं चाहता हूं कि आपकी टेस्ट, आपकी फाइनल सबमिट अच्छे से हो। बस थोड़ी देर में आपकी फाइनल सबमिट होगी और उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप बेस्ट दें। और इसका सही जवाब है कार्ल खंडाला वाला। कार्ल खंडाला वाला ने ये माना था, प्रारंभिक राजस्थानी चित्रकला को स्वर्ण युग माना था सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के। अगला प्रश्न कह रहा है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन हुआ था। सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किस सन में राजस्थानी चित्रकला का हुआ था? 1916 में, 1918 में, 1920 में या 1910 में? ठीक है, और इस विभाजन को किया था किसने? आनंद कुमार स्वामी ने। ठीक है, आनंद कुमार स्वामी ने इस विभाजन को किया था। सबसे पहले पहला वैज्ञानिक विभाजन आनंद कुमार स्वामी ने किया था और किसमें किया था? अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग में। किसमें? आनंद कुमार स्वामी ने अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग में राजस्थानी चित्रकला का पहला वैज्ञानिक विभाजन किया था। इतने चीज मैंने आपको बता दी, किस सन में किया था ये हमारा सवाल है। तो सही जवाब है 1916 में। ठीक है, और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिए, आज के टेस्ट का क्या है बेस्ट, ये आप कमेंट्स में बताएंगे। और ये आखिरी प्रश्न हमसे पूछ रहा है, राजस्थानी चित्रकला को किसके शासनकाल में राजपूतनामा कहा जाता था? राजपूतनामा कहा जाता था राजस्थानी चित्रकला को किसके शासनकाल में? मुगलों के शासनकाल में, अंग्रेजों के शासनकाल में, राजपूतों के शासनकाल में या इनमें से कोई नहीं? ये आखिरी प्रश्न है और बिल्कुल केयर होके इस आखिरी प्रश्न का उत्तर कमेंट्स में डालिएगा, क्योंकि मैं इस प्रश्न का उत्तर तो जरूर कमेंट्स में देखूंगा कि किसने क्या दिया है, क्योंकि पूछा बहुत अच्छे से है और विकल्प भी बहुत चुनिंदा है। कई लोग के दिमाग में कई सवाल आएंगे इस विकल्प को देख के।
कि राजस्थानी चित्रकला को किसके शासनकाल में राजपूतनामा कहा जाता था? तो राजपूतनामा राजस्थानी चित्रकला में जिस शासनकाल ने कहा इसको, वो थे अंग्रेज। कौन थे? अंग्रेज थे जिन्होंने राजपूतनामा कहा राजस्थानी चित्रकला के शासन को। तो मित्रों, उम्मीद करता हूं कि आज की टीचर डे के दिन हमारी ये मैराथन सीरीज आपको पसंद आई होगी। तो ज़रूर जुड़िएगा और जुड़िएगा एक दूसरे को, और तैयार रहेगा आज रात नौ बजे लाइव क्लास में अपने टेस्ट को देने के लिए। और चलिए आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मुलाकात करते हैं इसी समय इसी टाइम कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखलाओं के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि। और एक बार फिर से हैप्पी टीचर डे आप सभी सब्सक्राइबर साथियों को, मेल या फीमेल, मेरी तरफ से।